दोस्तो नमस्कार मैं जगनान गौतम देश रोजाना यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है दोस्तो अभी राजिस्थान से एक संसनिक खेश खबर आई है कि वहां के वरिश्टम मंत्री किरोडी लाल मीना ने भजनलाल सरकार से इस्तिभा दे दिया है यानि राजिस्थान में भजनलाल सरकार की उल्टी गिन्ती सुरू हो गई है जानकार बता रहे हैं कि भजनलाल सरकार का पांस साल टिक पाना लगभग नामुम्किन है और ऐसी असंकाएं तो चुनाव के तुरंत बाद उसी टाइम होने लगी थी जिस टाइम राजिस्थान के जो लोप्रियर वरिश्थम नेता थे और वसंद्रा राजे जैसी एक सीम और उनके साथी चाहिए क्रोडी लाल मीना जी हों ये आधा दर्जन से जादा ऐसे नेता थे जो सीम बनने की काबलियत रखते थे जिनने पूरा एक्सपिरियंस था सरकार चलाने का किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था कि राजिस्थान में ऐसे व्यक्ति भजनलाल को मुखे मंत्री बनाया जाएगा जिसका नाम मुखे मंत्री बनने से पहले लगभग किसी ने नहीं सुना था दोस्तो राजिस्थान की राजनीती में बहुत कुछ होने वाला है राजिस्थान में भाजपाक को 115 सीटे में थी और इन 115 सीटों में जो वर्षुंद्रा राजे समर्थक विधायकों की संख्या 40 से 55 साथ तक बताई गई थी जिस तरीके से वर्षुंद्रा राजेर उनके समर्थकों को अपमानित किया गया अंजान चेहरे को सियम बनाया गया यही कारण बताया जा रहा है कि भाजपा में अंदर खाने सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है आप सब जानते हैं कि पिछली बार जब 2019 में लोगशवा चुनाव हुए थे तो भाजपा ने राज़स्थान में क्लीन स्वीप किया था और 25 की 25 लोगशवा चुनाव जीते थे 25 सांसत जीते थे और कांगरेस का और अन्य पार्टियों का सफाया हो गया लेकिन दोस्तों इस बार इस्तिती वो नहीं रही कारण भाजपा राज़स्थान भाजपा में सब कुछ सामानने यानि ठीक ठाक नहीं चल रहा है भयंकर गुटबाजी है किसी को दिखाई देती हो या ना देती हो लेकिन गुटबाजी चरम पर है उसी का नतीजा किरोडी लाल बीना का कैबिनिट से इस्तिफा देना है और ये तो अभी पहला विकेट गिरा है सूत्र बता रहे हैं कि ऐसे विकेट आने वाले दिनों में जड़ी लगने वाली है और इतने विधायत बजन लाल का साथ छोड़ सकते हैं कि जिस से उनकी सर्थकार खत्रे में आ जाए या गिर जाए इसके पीछे कांग्रेस का भी बहुत बड़ा हाथ बताया जा रहा है कांग्रेस बहुत गुसे में है और वो एमपी का बदला लेना चाहती है जिस तरीके से आपरेशन लोटस या आपरेशन कमल चला कर मद्धे परदेश में कमलनात की सरकार गिराए गए थी तो कांग्रेस बताया जा रहा है कि कांग्रेस हाई कमान ने आपरेशन हाथ सुरू कर दिया है इस पे काम तो लोगशवाद चुनावा से पहले ही चल रहा था लेकिन बीच में कही कालों के चलते लोगशवाद चुनाव तक इंतजार करने को कहा गया और जैसी की अपेच्छाएं थी कांग्रेस ने राजस्थान लोगशवाद चुनावाद में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया वहाँ पच्छिस में से वो ग्यारे सीटें जीतने में काम्याव रही और भाजपा पिछली बार की पच्छिस सीटों के मुकावले चौदे पर अटक गई ता दोश्थो इसी से अंदाजा लगया जा सकता है कि राजस्थान में भाजपा बहुत तेजी से कमजोर हो रही है और वहाँ पर आपरेशन हाथ सुरू हो चुका है यह सरकार अब गिरी के अब गिरी लेकिन कब गिरेगी इसका कोई एजेक्ट तारीक तो नहीं बताई जा सकती लेकिन आपरेशन हाथ सुरू हो चुका है और यह दावा किया जा रहा है कि भजपा बहुत लाल सरकार राजस्थान में कुछी दिनों या कुछी महिनों की महमान हैं और वो अपनी पांस साल की अमर पूरी नहीं कर पाएगी और हमारे कहने से कुछ नहीं होता इस बारे में एक वरिष राजने तिक विसले सकाफ यह वीडियो भी देखें अब सवाल यह है कि जैसा कि मैंने बताया कि राजस्थान में आपरेशन हाथ सुरू हो चु हमें जितनी सीटें कामरे इसको मिली हैं उससे और ज्यादा बल मिला है और भाजपा के नाराज विधायक अब फिर नए सिरे से वसंद्रा राजे के इर्द गिर्द इखटे होने लगे हैं और इनकी संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है बताया जा रहा है कि वसंद्रा र बताया कि चालिस से लेके पच्पन साथ तक उनकी संख्या हो सकती है वो नए सिरे से इखटे हो रहे हैं और वसंद्रा राजे इन राजनीतिक हालातों पर बारीकी से नजर रखे हुए है जबकि भाजपा में ने केबल राजस्थान बलकि कई राज्यों में मारा मारी चल र ही है और उसकी बानगी ये हर्याना से आई है किरोडी मल किरोडी मल किरोडी लाल मीना के इस टीपे के रूप में तो दोस्तों जो राजस्थान के सूत्र हमें बता रहे हैं या कांगरेस के सूत्र हमें बता रहे हैं कि आपरेशन हाथ कुछ ही दिनों में या कुछ ही महीनों में सफल होने वाला है और उसकी तयारियां कांगरेस कर चुकी है और कहा ये भी जा रहा है कि वसुंद्रा राजे के साथ भी कांगरेस के सूत्रों की बातें चल रही हैं और जिस दिन वो मुकाम पर पहुँचेंगी उसी दिन राजस्थान में बजनला सरकार यानि भाजपास सरकार गिर जाएगी और बजनला सरकार गिनने के साथ ही मद्य परदेश का बगला राजस्थान में आपरेसन हाथ करके कांगरेस हाई कमान ले लेगा बस देखने की बात ये है कि आपरेसन हाथ को काम्याब होने में कुछ दिन लगते हैं या कुछ महीन हैं तो दोष्टों देखते रहे देश रोजाना मिलते हैं फिर कल नए मुद्धे के साथ नए एपिसोड में जै हिन जै भारत जै सविधान नमस्कार